नमस्कार, आप सुन रहे हैं The Bollywood Radio और मैं हूं आपके साथ आकाश। दोस्तों, आज के इस पॉडकास्ट में बात rajesh khanna की और आपको लेकर चलेंगे तकरीबन तैंतीस चौंतीस साल पीछे। जगह है नई दिल्ली और साल है उन्नीस सौ इक्यानवे। नई दिल्ली में वो उन्नीस सौ इक्यानवे की एक अंधेरी रात थी। हिंदुस्तान टाइम्स अखबार में काम करने वाली पत्रकार गार्गी Parsai गहरी नींद में सोई हुई थी। उनका घर इंडिया गेट के करीब पंडारा रोड इलाके में था और अचानक से फोन की घंटी की आवाज से गार्गी हड़बड़ा कर उठ गई और पास की मेज पर रखी घड़ी पर नजर पड़ी तो देखा यही कोई एक बजे का वक्त हुआ होगा। फोन की घंटी लगातार बज रही थी और गार्गी ने जैसे ही फोन का रिसीवर उठाया, उधर से आवाज आई, हेलो, मैं राजेश बोल रहा हूं। और आंधी नींद में ही, बेहद अनमने मन से आधी नींद में गार्गी ने पूछा, कौन राजेश? उधर से आवाज आई, rajesh khanna. बाद के दिनों में हिंदू अखबार में गार्गी ने काम किया और लगभग तैंतीस चौंतीस साल पहले आए इस फोन कॉल को याद करते हुए अपने एक इंटरव्यू में वो आज भी उस बात को याद करते हुए हंस पड़ती हैं और कहती हैं कि कैसे फोन पर rajesh khanna का नाम सुनते ही उनकी नींद फुर्र हो गई थी। उनकी आवाज़ लड़खड़ा रही थी, शायद उन्होंने ड्रिंक्स किया हुआ था, लेकिन मेरी समझ में नहीं आ रहा था कि ये हो क्या रहा है। और मैंने उनसे इतना कहा कि इतनी रात को क्या हुआ, बोलिए। इसके बाद तो rajesh khanna किसी बच्चे की तरह शिकायत के अंदाज में आ गए। गार्गी उस रात को याद करते हुए बताती हैं कि वो बोले, आप लोग दिल्ली की प्रेस मुझे सपोर्ट नहीं कर रही है। दरअसल उन दिनों rajesh khanna कांग्रेस के टिकट पर नई दिल्ली लोकसभा सीट से बीजेपी के लाल कृष्ण आडवाणी के खिलाफ चुनाव लड़ रहे थे। फिल्मों से इतर राजनीति में ये उनका दौर था और उसी सिलसिले में गार्गी को उन्होंने फोन किया था और गार्गी Parsai से वो बात करना चाहते थे। शिकायत ये थी कि जो दिल्ली का मीडिया है वो rajesh khanna को वो तवज्जो नहीं दे रहा जो बंबई का मीडिया देता है, जो उनके एक इशारे, एक झलक पाने के लिए बेताब रहता है। दिल्ली में ऐसा क्यों नहीं है? गार्गी याद करती हैं, कहती हैं कि उन्होंने शिकायत की कि दिल्ली की प्रेस मुझे सपोर्ट नहीं कर रही है, मैं बॉम्बे से आया हूं, मुझे यहां कदम जमाने हैं, मगर आप लोग मदद ही नहीं कर रहे हो। मैं जानता हूं कि मैं फर्स्ट टाइमर हूं, मगर मुझे एक मौका तो दीजिए, आप मौका ही नहीं दे रहे मुझे।
गार्गी उस रात को याद करते हुए बताती हैं कि राजेश खन्ना बोले जा रहे थे। उन्हें यह भी अंदाज़ा नहीं था कि किसी अनजान शख्स के घर फोन करने के लिए यह वक्त बिल्कुल मुनासिब नहीं है, बेशक वो एक सुपरस्टार क्यों ना हो। गार्गी कहती हैं कि मैंने उन्हें समझाया कि उनका सोचना सही नहीं है। दिल्ली की प्रेस उन्हें और आडवाणी जी को बराबर कवरेज दे रही है, मगर राजेश खन्ना उस रात कुछ समझने को तैयार नहीं थे और अपनी ही धुन में वो लगातार बोले जा रहे थे। राजेश खन्ना ने मुझसे फोन पर कहा कि मुझे मालूम है कि आडवाणी जी बड़े नेता हैं और मैं पॉलिटिक्स में नया हूं, लेकिन मुझे आपका साथ चाहिए। अगर मुझे मीडिया का साथ मिला तो मैं जीत सकता हूं। और शराब के नशे में राजेश खन्ना बहुत देर तक गार्गी परसाई से ऐसी ही बातें दोहराते रहे। और जब उनकी फोन कॉल खत्म हुई तो गार्गी की नींद भाग चुकी थी और उन लम्हों में मुझे अंदाज़ा हुआ कि मुझे उस सुपरस्टार ने कॉल किया था जिसकी एक मुस्कान पर किसी ज़माने में लड़कियां अपनी जान देने को तैयार रहती थीं। बाद के दिनों में एक इंटरव्यू में गार्गी परसाई मुस्कुराते हुए इस बात को याद करती हैं। सुबह तक शायद राजेश खन्ना को अंदाज़ा हो गया था कि इतनी रात को गार्गी को फोन करना शायद उनकी गलती थी। उनके सेक्रेटरी ने गार्गी परसाई को फोन करके उनकी तरफ से माफी मांगी और कहा, मैडम आप समझती हैं ना। मुंबई की फिल्म मीडिया में राजेश खन्ना सालों तक हेडलाइन बनते रहे, मगर अब मामला सियासत के अखाड़े का था और यहां राजेश खन्ना नए खिलाड़ी थे। जाहिर है उनकी राजनीतिक छवि आडवाणी के मुकाबले छोटी थी। दिल्ली के पत्रकारों से भी उनकी बातचीत अभी ज्यादा नहीं हुई थी, वो बहुत नए थे। पंकज वोहरा पत्रकार बताते हैं कि मैं उस जमाने में प्रेस क्लब ऑफ इंडिया का सेक्रेटरी जनरल हुआ करता था। मैंने राजेश खन्ना को दिल्ली के मीडिया से मिलने के लिए एक प्रोग्राम का आयोजन करवाया था। वो सफेद कुर्ता पाजामा पहने अपने खास अंदाज में प्रेस क्लब में दाखिल हुए। उनके साथ दिल्ली में उनके करीबी रहे ज्योतिष भरत उपमन्यु भी थे। और शुरुआत में राजेश खन्ना दिल्ली के सोम विहार इलाके में रहते थे, मगर थोड़े दिनों के बाद वो वसंत कुंज में अपने दोस्त नरेश जुनेजा के फ्लैट में शिफ्ट हो गए थे। जब राजेश खन्ना ने अपना चुनाव प्रचार शुरू किया तो ये बात साफ हो गई थी कि अब राजेश खन्ना की रैली में जबरदस्त भीड़ जुटने वाली है। राजेश खन्ना के चेहरे से एक स्टारडम छलकता था, इसमें कोई दो राय नहीं, और ख़ासतौर पर महिलाएं भारी तादाद में उनकी रैलियों में नजर आती थीं। राजेश खन्ना का जादू 1973 से अगर हम इक्यानवे बानवे की बात कर रहे हैं, उन्नीस सौ उनहत्तर से तकरीबन 20-22 साल बाद भी राजेश खन्ना का जादू यूं ही बरकरार था।
गार्गी Parsai उन दिनों को याद करते हुए बताती हैं कि वो ग्लैमर की दुनिया से आए थे और इसका असर ये था कि अपनी शुरुआती चुनावी सभाओं में वो कई खूबसूरत महिलाओं के साथ आते थे। ये महिलाएं उन्हीं की तरह सफ़ेद कपड़े पहनती थीं। राजेश खन्ना ने उन्हें खास तौर पर बम्बई से बुलवाया था और ये बिल्कुल साफ था कि काका को दिल्ली के राजनीतिक कल्चर और यहाँ की चुनावी सभाओं के बारे में ज़रा भी जानकारी नहीं थी। वो लंबे भाषण नहीं देते थे, बहुत कम बोलते थे, लेकिन इतनी ही देर में वो लोगों पर जादू चला देते थे। राजेश खन्ना के करीबी रहे भूपेश रसीन भी उन दिनों को याद करते हुए एक इंटरव्यू में बताते हैं कि काका जी का जो चार्म था ना, वो कमाल का था। एक स्माइल देते थे और लोग तालियां बजाने लगते थे। अपने भाषण की लाइनें या शेर लिखने के लिए वो अक्सर आनंद बख्शी की मदद लिया करते थे। और ख़ास बात यह थी कि अपने चुनावी प्रतिद्वंदी लाल कृष्ण आडवाणी के खिलाफ उन्होंने कभी कुछ भी नहीं कहा। राजेश खन्ना का चुनावी कैंपेन कवर करने वाले एक पत्रकार बाद के दिनों में बताते हैं कि गोल मार्केट की एक चुनावी रैली में भीड़ ने उनसे अमर प्रेम का hit dialogue Pushpa I hate tears सुनाने की फरमाइश कर दी। अब राजेश खन्ना ने फौरन अपने खास अंदाज में पलकें झपकाते हुए कहा कि इस भीड़ में जितनी पुष्पा हैं, जितनी महिलाएं हैं, उनके आंसू पोछूंगा मैं, क्योंकि पुष्पा आई हेट टीयर्स रे। और उस पर तालियों की गड़गड़ाहट से पूरी सभा गूंज उठी थी। उनके चुनावी क्षेत्र में लोगों की क्या समस्याएं थीं, चुनाव के क्या मुद्दे थे, इन बातों की जानकारी शायद उन्हें नहीं थी। लेकिन भीड़ और तालियां बटोरने के जिस मकसद से कांग्रेस ने उन्हें चुनाव में उतारा था, वो मकसद उन्होंने बखूबी पूरा कर लिया था। प्रचार के अंतिम चरण में राजेश खन्ना के लिए प्रचार कर, करने पत्नी डिम्पल और बेटी ट्विंकल भी आई थीं। राजेश खन्ना ने डिम्पल और ट्विंकल के साथ बाकायदा एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। वहां मौजूद एक पत्रकार बताते हैं कि ऐसा लग रहा था कि डिम्पल उनके कहने पर आ तो गई थीं, लेकिन पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान वो काफ़ी असहज नजर आईं। उनकी मुस्कान भी फीकी सी थी, मगर ट्विंकल में अपने पिता वाली बात थी। उन्होंने कई सवालों के जवाब मुस्कुरा कर दिए और अपने पिता को जिताने के लिए लोगों से अपील भी की। पंकज वोरा उस दौर के पत्रकार बाद के दिनों में एक इंटरव्यू के दौरान बताते हैं कि इस दौर में भी हर शाम राजेश खन्ना की महफिलें यूं ही सस्ती रहीं और यहाँ स्टार वाले नखरे पूरी तरह दिखाई दे जाते थे। वो बहुत ज़्यादा शराब पीते थे, उनकी बैठकों में उनके खास चमचे होते थे। फिर मजाक मजाक में राजेश खन्ना अपने चमचों की खिंचाई भी कर देते थे। अगर कोई उन्हें पलटकर जवाब दे दे तो उन्हें ये बर्दाश्त नहीं होता था। पंकज वोरा कहते हैं कि मैंने खुद देखा है कि एक बार नशे में उन्होंने एक शख्स को थप्पड़ तक मार दिया। वो अजीब तरह के तुनक मिजाज इंसान थे।
गार्गी Parsai rajesh khanna से जुड़ा एक और दिलचस्प किस्सा सुनाती हैं। वो कहती हैं कि उस दिन गार्गी को rajesh khanna का चुनाव प्रचार कवर करने के लिए जाना था। गार्गी कहती हैं कि उनके कमरे तक पहुंचना भी काफी मेहनत का काम था और उनके घर के बाहर लॉन में एक शामियाना लगा होता था और वहां से आगे एक बरामदा था जिससे होते हुए एक बड़े हॉल तक पहुंचते थे और इस बड़े हॉल को पार करके rajesh khanna का कमरा था। अब तक rajesh khanna की गार्गी से अच्छी जान पहचान हो चुकी थी और उस दिन जब गार्गी बताती हैं कि उस दिन जब मैं इंटरव्यू के लिए उनसे मिलने पहुंची तो वो किसी चुनावी सभा के लिए निकलने ही वाले थे। कुर्ता पैजामा पहनकर वो बिल्कुल तैयार खड़े थे और इससे पहले कि गार्गी rajesh khanna से कुछ कहती, अचानक उन्हें न जाने क्या हुआ कि वो हाथ उठाकर गार्गी को अपना कुर्ता दिखाने लगे। देखो मेरा कुर्ता फट रहा है, rajesh khanna ने किसी बच्चे की तरह शिकायत भरे अंदाज में कहा था और गार्गी ने हंसकर जवाब दिया, तो आप इसे सिलवा क्यों नहीं लेते या नया कुर्ता ले लीजिए, आपके पास तो इतने सारे लोग हैं, कोई भी ले आएगा। गार्गी बताती हैं कि न जाने क्या हुआ, ये बात सुनकर वो अचानक खामोश हो गए और कुछ पल के लिए जैसे कहीं खो गए। उन्होंने कोई जवाब नहीं दिया। शायद उनके पास कोई जवाब था ही नहीं, या शायद इस पल में उन्हें अपने अकेलेपन का एहसास हुआ था। गार्गी याद करती हैं कि उस एक पल में मुझे अंदाजा हुआ कि इतने लोगों से घिरे होने के बावजूद वो कितने अकेले हैं और शायद अपने इस अकेलेपन को किसी के सामने स्वीकार भी नहीं करना चाहते। वो बड़ा ही मर्मस्पर्शी पल था कि वो जिस कुर्ते को पहन रहे हैं वो कहीं से फटा हुआ है और ये देखने वाला भी कोई नहीं है। सुनते रहिए The Bollywood Radio, सुनता है सारा इंडिया।